नमस्कार, कैसे हैं आप? Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ बुलडोजर बाबा के नाम से जनता में प्रसिद्ध हो चुके हुए हैं। लेकिन क्या अदालत में जज भी, न्यायमूर्ति भी, मिलॉर्ड्स भी योगी आदित्यनाथ को उनके बुलडोजर से ही पहचानते हैं? कोलकाता high court के न्यायाधीश न्यायमूर्ति अभिजीत मुखर्जी एक मामले की सुनवाई कर रहे थे और मामले की सुनवाई करते हुए कोलकाता के पास मानिकतला में अवैध निर्माण हटाने में असफल ममता की पुलिस को फटकार लगाने लगे और कहे कि मैं जानता हूं कैसे ये अवैध निर्माण हटेगा, जानते तो आप भी हैं लेकिन नीयत आपकी साफ नहीं है। फिर जज साहब ने कहा कि अवैध निर्माण और गुंडागर्दी कैसे खत्म करना है हमें भी पता है और आपको भी, लेकिन इन सबको योगी आदित्यनाथ से सीखना चाहिए। उन्होंने कहा कि कलकत्ता पुलिस गुंडागर्दी रोकने में फेल हो रही है, जरूरत पड़े तो योगी के बुलडोजर का सहारा लीजिए। अब अदालत के अंदर एक जज यदि इस तरह की बात करें तो लगता है कि योगी आदित्यनाथ के बुलडोजर की लोकप्रियता किस कदर बढ़ गई है। योगी इंसाफ के प्रतीक बन चुके हैं अपने बुलडोजर के कारण। माफियाओं पर बुलडोजर चलाने की तस्वीरें Uttar Pradesh से आने लगी तो मामा कहे जाने वाले शिवराज सिंह चौहान ने भी ये कहा कि धमकाया कि अब अब यदि मध्य प्रदेश में गुंडागर्दी की तो बुलडोजर चला दिया जाएगा। उनका एक वीडियो जबरदस्त वायरल हुआ था इसी बुलडोजर को लेकर के। लेकिन बुलडोजर कोई भी चला ले, उसकी पहचान योगी आदित्यनाथ से ही है। Uttar Pradesh में माफियाओं को खौफ उसी बुलडोजर से होने लगा तो अखिलेश यादव भी बुलडोजर का मजाक उड़ाने लगे और बुलडोजर से वो बुल सांड कहने लगे। अक्सर उन अखिलेश यादव सांड पर जो कटाक्ष करते हैं वो दरअसल योगी आदित्यनाथ के बुलडोजर पर ही कटाक्ष होता है। लेकिन बुलडोजर पर कटाक्ष इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि Uttar Pradesh में योगी का बुलडोजर बहुत लोकप्रिय हो चुका। मुख्तार अतीक के गैंग पर जब ये बुलडोजर चला तो उसका पूरा वजूद खत्म कर गया। बुलडोजर आतंक, गुंडागर्दी को नष्ट करने का प्रतीक बन गया। लेकिन ये बुलडोजर सुप्रीम कोर्ट को क्यों नहीं सुहाता? सुप्रीम कोर्ट को ना सुहाए तब भी वो योगी का कुछ नहीं बिगाड़ पाते।
लेकिन सुप्रीम कोर्ट को यह योगी का बुलडोजर कहां टीस मार रहा है, क्यों मार रहा है? जो बुलडोजर कोलकाता high court को बहुत भाता है, वो बुलडोजर क्या सुप्रीम कोर्ट को चुभता है? लगातार high court के आदेशों को पलटते हुए योगी सरकार के फैसलों को कुचलने में के लिए सुप्रीम कोर्ट जिस ढंग से जनता में अपने आप में एक विवाद का विषय बनता चला गया, वैसे मामले में संजय किशन कौल जो सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, वो एक मामले की सुनवाई में योगी के बुलडोजर को क्यों घसीट कर ले आए, यह जानना दिलचस्प है। तब समझ में आएगा कि जो बुलडोजर जनता में इतना लोकप्रिय है, high court के जजों में लोकप्रियता में है, वो सुप्रीम कोर्ट के लिए पीड़ादायक क्यों बन गया हुआ है। दरअसल एक माफिया के मामले की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में हो रही थी। इलाहाबाद high court ने उसकी जमानत रद्द कर दी थी। निचली अदालत से जमानत पाया हुआ फसाहत अली high court में उसे उसके ऊपर वारंट जारी करके उसे गिरफ्तार कर लिया गया। ठीक उसी ढंग से जिस तरह से high court ने तीस्ता सीतलवाड़ को के खिलाफ वारंट जारी किया था। फसाहत अली हैबिचुअल क्रिमिनल माना गया। 2016 में रामपुर, जो रामपुर, जिस रामपुर को बाद में जाना जाने लगा आजम खान को लेकर के, फसाहत अली पर आरोप है कि उसने एक घर को गिरा दिया, बीस हजार रुपए उसने लूट लिए। अक्सर सुप्रीम कोर्ट ऐसे लोगों के, के प्रति नरम क्यों हो जाता है, यह भी समझना जरूरी है। फसाहत अली 2016 में एक घर को बुलडोजर से गिरा देता है, बीस हजार रुपए लूट लेता है। इस मामले में उसकी जमानत रद्द कर दी इलाहाबाद high court ने। वो सुप्रीम कोर्ट भागा भागा पहुंचा और सुप्रीम कोर्ट ने जो कमेंट्स किया वो कमाल का है। योगी पुलिस, योगी सरकार से कहा, योगी की पुलिस से कहा कि आपको भी लगने लगा है कि बुलडोजर अच्छी चीज नहीं है। दरअसल एक माफिया के बुलडोजर चलाने और एक सरकार के बुलडोजर चलाने में क्या फर्क है, यह समझना बहुत जरूरी था। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने फसाहत अली के बुलडोजर को योगी के बुलडोजर से तुलना कर दी और कहा कि क्या हम इसे रिकॉर्ड पर ले लें कि आपको बुलडोजर पसंद नहीं। यूपी सरकार ने कहा नहीं, हम सिर्फ इसी मामले में बुलडोजर से असहमत हैं कि बुलडोजर फसाहत अली ने क्यों चलाई। कमाल की बात यह है कि बुलडोजर चलाने वाले फसाहत अली को सुप्रीम कोर्ट ने जमानत दे दी। high court ने उसे जमानत को यह सम, जो उसकी जमानत रद्द की थी उसकी वजह यह थी कि वो हैबिचुअल क्रिमिनल था। सुप्रीम कोर्ट को योगी की पुलिस, योगी की सरकार समझाते रह गई कि इसकी जमानत सिर्फ इस मामले के कारण रद्द नहीं हुई है, इसके ऊपर कई अपराध हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट को यह दिखा कि योगी का बुलडोजर, योगी की तरह बुलडोजर कोई और चला सकता है।
उसे भी मान्यता मिलनी चाहिए। तो समझ में आएगा कि योगी के बुलडोजर की लोकप्रियता कहां पहुंच गई है और किस किस को योगी के बुलडोजर से चोट लग रहा है। योगी के बुलडोजर से चोट तो सिर्फ माफियाओं को लगना चाहिए, अपराधियों को लगना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट को तो अच्छा लगना चाहिए। लेकिन क्यों जिस बुलडोजर की तारीफ करते हुए कोलकाता high court के न्यायमूर्ति अभिजीत मुखर्जी ने कहा कि जरूरत पड़े तो योगी से बुलडोजर ले आइए, सुप्रीम कोर्ट को योगी के उसी बुलडोजर में अच्छा कुछ क्यों नहीं दिख रहा, जबकि देश की जनता को उसमें सिर्फ अच्छा ही अच्छा दिख रहा है। दरअसल यही अदालतों को समझना पड़ेगा कि डेमोक्रेटिक सिस्टम में जनता को क्या पसंद है, क्यों योगी की लोकप्रियता उनके बुलडोजर से बढ़ती चली गई। दरअसल अदालतें योगी की इस लोकप्रियता के खिलाफ कुछ इसीलिए नहीं बोल सकती, इस बुलडोजर के खिलाफ ज्यादा इसलिए नहीं बोल सकती कि योगी की लोकप्रियता उस बुलडोजर से ही है। बुलडोजर आतंक और माफियाओं को कुचलने का नाम हो चुका हुआ है, इसीलिए वो बुलडोजर लोकप्रिय हो चुका है। तो खुलकर उस बुलडोजर के खिलाफ अखिलेश भी नहीं बोल पाते। वो बुल की बात तो करते हैं लेकिन उसमें डोजर नहीं लगा पाते। सुप्रीम कोर्ट भी खुलकर योगी के उस बुलडोजर के खिलाफ नहीं बोल पाई, क्योंकि उन्हें भी पता है कि यह किस कदर लोकप्रिय है, योगी और उनका बुलडोजर। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।